और चलिए आपको सीधे महाराश्ट लिए चलते हैं प्रधान मंत्री मोधी आज महाराश्ट में मौजूद है और यहाँ पर वो सभा को संबोधित करते हुए नजर आ रहे हैं माजा नवश्कार 26 अप्रिल ची तयारी जाली ना खरेच मैं सबसे पहले मराधावाड की महान धर्ति से हुजूर सहब को गुरु गोविन सीजी को प्रणाम करता हूँ मैं रेणू का माता और दत्त भगवान के चरणों में प्रणाम करता हूँ मैं बाबा साब आम बेड कर और नाना जी देश्मोक दोनों भारत रखना जैसे राश्पुरुषों को नमन करता हूँ साथियों कल देश में पहले चरण का मतदान संपन्द हुआ है मैं वोटिंग करने वाले सभी लोगों को और विशेश कर हमारे फर्स्ट टाइम वोटर्स को बहुत बहुत बधाई देता हूँ और उनका आभार भी व्यक्त करता हूँ मतदान के बाद अलग-अलग लोगों ने बूथ लेवल तक का जो एनालिसिस किया और जो जानकारिया मिल रही है उसे विश्वास पक्ता हो रहा है कि पहले चरण में NDA के पक्ष में एक तरफा मद्दान हुआ है लेकिन मैं देश वास्यों से आगर करूँगा NDA की जीत आप पक्की कर रहे हैं मैं सर जुका कर आपका आभार व्यक्त करता हूँ लेकिन जो लोग मतदान नहीं करे रहे पहले चरण में लोग कंत्र की ये सबसे बड़ी ताकत होता है आप किसी को भी वोट दें लेकिन वोट जरूर दें हमें बोट में कभी भी उदासिंता नहीं करनी चाहिए और ये बात सही है गर्मी बहुत है दिक्कते भी है शादिया भी है कुछ इलाके हैं जाक किसान भी काम में है फिर भी जब हम देश के जवान की दरब देखते हैं कोई भी मौसम हो सीमा पर कितनी ठंड हो बरब गिर्ती हो कितना ही गर्मी हो वो डटा रहता है क्यों देश के लिए मैं मानता हूँ मतदाता हूँ के मन में भी ये भाव होना चाहिए कि मैं मतदान किसी पर उपकार नहीं करता हूँ मैं मतदान करके मेरे देश का भविष्य पक्ता करता हूँ मेरे देश के भविष्य को सुनिस्चित करने लग लिए मतदान करता हूँ और इसलिए एंडिये के भव विजय की पहले चरण में साप साप आपका सहयोग के बावजूद भी लोग तंत्र के लिए मैं फिर अगर करूँगा कि भारी मद्दान हो रा चाहिए और मैं राजनीतिक छेत्र के सभी दल के कायर करता हो कहूँगा भले आपको लगता हुआ आज कि भी अब चुनाव हारने वाले क्यों मैंनत करे मैं उनको भी कहता हूँ लोग तंत्र के लिए मैंनत कीजिए अरे आज नहीं तो कल नहीं तो पर्सो पर्सो नहीं तो नर्सो अरे कभी तो मोका आएगा ऐसे निरास हो के क्या बैठ गए हो और इसलिए इसलिए जिनकी हार सुनिस्चिद है उनके कायर करता हूँ को भी मैं होसला बुलन करते हुए कहना चाहता हूँ क्या मद्दाताओं को जुरूर मद्दान करने के लिए प्रेरित कीजिए क्योंकि दुनिया के लोकों को दुनिया में वोटिंग परसेंटेज बहुत काम होता है भारत में जब इतना सारा वोटिंग परसेंटेज होता है उसका विश्व पे प्रभाव होता है भारत की लोकतंद्र की ताकत का एक मजबुत उधार मनता है दुनिया को भी भारत को समझने के लिए अधिक्तम वोटिंग बहुत जरूरी होता है और आने वाले 25 साल तो विश्वम है भारत के महातमय के वर्ष है और इसलिए अधिक मद्दान हमारी लोकतांत्रिक ताकत का परिचे देता है साथियों वोटर भी देख रहे हैं कि कैसे इंडी एलाइंस के लोग अपने स्वार्थ में अपने प्रस्टाचार को बचाने के लिए एक साथ आए है और इसलिए खबरे यही है कि पहले चरण में वोटर से इंडी एलाइंस को पूरी तरह नकार दिया है क्योंकि मत्दाता जब मत्दान करने जाता है सोता है भई यह इंडी एलाइंस वालो आखिर देश किसके हाथ में सूपना है कोई तो चेहरा बताओ इतना बड़ा देश हम किसको सुपरुत करें तो तो बताओ तो बता ही नहीं पा रहे हैं यह लोग दावे जो करें लेकिन सच्चा यही है कि चुनाव की गोस्णा से पहले से ही कॉंग्रेस के नेता अपनी हार मान चुके है और इसलिए कुछ नेता जो लगातार लोग सभा में जीत करके आते थे इस बार आपने देखा है वो लोग सभा का चुनाव छोड़ करके राज सपा के रास्ते से अंदर जाके बैठ गए हैं चुनाव लड़ने की हिम्मत नहीं रही है जी हालात यह है कि इंडिय अलाइस वालों को इस चुनाव में लड़ने के लिए उमीदवार तक नहीं मिल रहे हैं जादा तर सीटों पर इनके नेता प्रचाही नहीं करने जा रहे हैं और आप जानकर के हरान हो जाएंगे इस देश की करीब करीब 25 प्रतीशत सिटें ऐसी हैं 25 प्रतीशत जहां यह इंडिय एलाइस के लोग अंदर अंदर एक दुसरे के खिलाब चुनाव लड़ रहें अब वो किस प्रकार की बाते करते हैं जी कोई कल्पना कर सकता है चलो पर एक आज दो में गड़बन हो जाए वो तो समझ सकते हैं 25 परसंद सिटें ऐसी है इस देश के लोग सभागी जिसमें यह जो अपने आपका गड़बंधन का क्लेम करते हैं वो आपस में चुनाव लड़े हैं आपस में एक दुसरे को जेल में डालने की बाते कर रहे हैं आपस में एक दुसरे पर आरोप लगा रहे हैं किया ऐसे लोगों पर बरोवसा कर सकते हैं क्या। जो अंदर अंदर बरोवसा नहीं कर सकते हैं उस पर आप बरोवसा कर सकते हैं क्या। देज परोजा कर सकता है जो आज साथ होने के बाद भी 25-30 सीटों पर लड़ते हैं तो अगर उनको थोड़ी सीटे प्रार्लामेंट में मिल गई है तो अंदर भी वो तुफान करेंगे और इसलिए इस तुनाओं में इनको सबक सिखाना बहुत जरूरी है भाई और देखिए कॉंग्रेस के जो साहजादे हैं उन्हें भी वाईनाड में संकर दिख रहा है साहजादे और उनकी टोली 26 अप्रिल को वाईनाड में बोटिंग का इंतजार कर रही है जैसे ही 26 को वाईनाड में बोटिंग पुरा हो जाएगा यह साहजादे के लिए एक और सुरक्षी सीख गोसित कर देंगे और कहीं और से फिर से लड़ाना पड़े का उनको क्योंकि उनके एलाइंस के साथी भी एक दूसरे को गालिया दे रहे है कल आपने उनके साथी केरल के मुख्यमंत्री ने जो साहजादे को सुनाई है मैं भी कभी ऐसी भाचा नहीं बोलता हूँ ऐसी भाचा बोली है उनके साथी को यह हाल है उनका अब जैसे इन्हों ने अमेटी से भागना पड़ा अमेटी छोड़ा अब मान के चलिए वह वाइनार भी छोड़ेंगे आप कॉंग्रेस का यह परिवार आपको आस्तेरों का आजादी के पहली बार सिती ऐसी बन रही है कि यह कॉंग्रेस का परिवार इस सुनाव में कॉंग्रेस को वोट नहीं देगा खुद खुद कॉंग्रेस को वोट नहीं देगा यह हाल है इनका कोगी जहां वो रहते हैं वाँ कॉंग्रेस का उम्मीद्वारी नहीं है अब ये हैसी स्थिती कभी सोच ए अपने कॉर्गेस की कि जिस परिवार के भो से कॉर्गे से चलती है वो परिवार खूद कॉंग्रेस को वो्ट नहीं दे पाएगा साथियों आप देखियेगा चार जून के बाद इंडी गडबंधन आज जो पचीस परसंट सीटों पर बिखरा है लड़ाई अंदर अंदर लड़ रहा है चार जून के बाद वो शत प्रतिशत एक दूसरे के कपड़े फाड़ने वाले हैं एक दूसरे के बाल नोचने वाले हैं इसलिए ये इंडी अगाड़ी के लिए मुझे बताईए कोई भी समझदार नागरी इनके लिए वोट बरबाद करेगा क्या कभी भी वोट बरबाद करेगा क्या और मैं तो मत दाता हूँ कहता हूँ आईए जी भरकर के एंडी ये को वोट दीजिए पुरी ताकत से वोट दीजिए एंडी ये को वोट करना है विक्षित भानत के लिए वोट करना है और इसलिए ही आज पुरा देश कह रहा है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार साथियों कॉंग्रेस गरीब दलीत वंचीत मदोर इसान के विकास के सामने हमेशा दिवार बनके खड़ी है आज भी इंडिये सरकार गरीब के लिए कोई काम करती है तो कॉंग्रेस उसका मजाग उड़ाती है आज जादी के छे दस्व को बात पहली बार हमने करोणों गरीब महिलाओं को साउचालज देने का भियान शुरू किया तब कॉंग्रेस और इंडिया गाड़ी वाले लोग उसका मजाग उड़ाते से मैंने पचास करोड से जादा गरीबों के पहली बार बैंक खाते खुलवाए तब ये लोग कहते थे कि गरीब बैंक खाते को क्या करेगा हम देश में डीजिटल इंडिया और यूपी आई जैसी टेकनोलोजी लेकर आए तब कॉंग्रेस सरकार के एक बड़े मंत्री रह व्यक्ति कहते थे कि डीजिटल लेंदेन अनपड गरीबों के बहस की बात नहीं है जिस कॉंग्रेस पार्टी के सोच ही ऐसी हो जिसको देश की जनता पर भरोसा ही नहों उससे आप देश के विकास की उमिद कभी कर सकते हैं क्या उन पर भरोसा कर सकते हैं क्या ये लोग महराष्ट और मराठावाड़ा की समस्यों का कभी भी समाधान कर सकते हैं क्या आपकी समस्यों का समाधान कर सकते हैं क्या साथियों कॉंग्रेस ने दस्वकों तक महराष्ट और खासकर विदर्प और मराठावाड़ के विकास का दम गोंटने वाला का काम किया है इस छेत्र में सूखे के सिटी पानी का संकट एक दिन में प्यादा नहीं हुआ है कॉंग्रेस के रवये के कारान यहां किसान गरीब होते गए जहां उद्योगों से जुड़ी संभावना इस सुक्ती चली गई मराठावार के लौखों युवाओं को बलायन करना पड़ा आपको इस स्थिती से निकान ले के लिए एंडिये सरकार प्रतिबद्ध है यहां एकनाचिंदे जी देवेंद्र फणवज जी और अजीत पवार जी मिलकर किसानों के हीत में काम कर रहे हैं और अब तो इस छेत्र में और कुछी की बात है असोग जी भी हमारे साथ आ गए है और मुझे आद है मैं जब राजनिती में भी नहीं था और कभी मुझे लगता भी नहीं था मैं राजनिती में जाऊंगा उस समय पूट पर्टी में साही बाबा ने मुझे उनके पिदाजी से परिचे करवाया दाई बाबा का मुझे पर बहुत प्रयाम रहता था और मुझे पिदाजी के साथ लंबे वहाँ समय था तो काफी देर बहुत था इतने उच्च पदों पर रहने के बावजूद भी राजनितिक जीवन में इतना लंबा सफल केरियर रहने के बाद मैंने उनकी जो नम्रता मैं तो बहुत छोटी आयू का था सामान्य मेरे राजनितिक दे कोई लेना देना नहीं था लेकिन जिस प्रकार से प्यार से उनसे बाते करने का सवभा कि मुझे मिला वहक कभी भी भोलने सकता हूं ले हमेशा उनके व्यवार में से आज भी कुछ ने कुछ शिकने की कोशिश करता रूर्गा पड़िवार आज हमारे साथ है हम दनांदेड के 80% से ज़्यादा घरों में नल से जल आने लगा है सीन्चाई की समस्या के समाधान के लिए अपर पैन गंगा प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है यहां के किसानों को इसका बड़ा लाब मिलेगा हमारी सरकार ने पसल भी मायोजना के तहट किसानों को प्रीमियम से पाँज गुना ज़्यादा क्लेम दिलवाया है किसान सम्माध निजी के तहट अकेले नांदेड के किसानों को ही तेरा सो करोड रुपिय से ज़्यादा मिले है इस ठेत्र में तो जवार बाजरा बहुत होता है हमारी सरकार ने इस मोटे अनाज को पुरे देश में पहचान दी है उसके लिए पहचान दी है स्री अन्न जाए जवार हो बाजरा हो वो स्री अन्न के साथ पहचान ही जाए और जब से ये काम चुरू किया है दुनिया भर में लोगों का ध्यान हमारे स्री अन्न पर गया है सूपर फूर के रुपे गया है और नुट्रेशन की दुश्री से बहुत बड़ा ताकतवर संदेश गया है और इसका भी बड़ा लाब नांदेश के किसानों को मिलना तय है साथियों कॉंग्रेश के दिये हर जख्म का इलाज करना ये मोधी की गारंटी है इस छेत्र को सक्ती पीट एक्स्प्रेस वे और सम्रुद्धी महामार्ग जैसे वर्ल्ड क्लास रोड्स मिली है लातूर की रेल कोच फैक्टरी का लोकारपन करने का सहुपा कि मुझे ही मिला था उडान योजना के तहट नान्देड एरपोर्ड को भी फिर्शे शुरू कर दिया गया है पीएम आवास योजना के तहट यहां जारों गरीबों को पक्के घर भी मिले है आईश्मान योजना के जरिये तीन लाग से ज़्यादा लोगों को मुप्ति लाग की सुविजा मिली है लेकिन इन दस वर्सों में जो काम हुआ है वो तो अभी ट्रेलर है अभी तो हमारा बहुत समय कॉंग्रेस को एक गड़ों को बरने में गया है अगले पांच वर्सों में हमें मराठाबार और महाराष्ट को बहुत आगे लेकर जाना है साथियो नांदेड की ये धर्ती सीख गुरुओं के चरणों से पवित्र हुई है खाल्सा पंच की गुरु परंपरा और गुरु गोविन सीची के सीख हमेशना हमारी सरकार के लिए प्रेणना रही है बीते दस वर्सों में हमने सरबद्दा भला के रास्ते को मानकर लोग कल्यान के लिए काम किया है हमारी सरकार को गुरु नानक देव जी का 550 वा प्रकास पर्म मनाने का गुरु तेग महदूर जी का 400 वा प्रकास पर्म मनाने का गुरु गोविन सीजी का तीन सो पटासवा प्रकास पर्वा मनाने का सौभागे मिला करतारपूर कोरिडोर का काम पूरा होने के बाद लाखोस रधालूं को वहां के दर्शन में मदद मिल रही है लंगर को टैक्सी करने का नेने हो या हर मंदिर साहब के लिए एपसी आरे की अनुमती हो हुजुर साहब और हेमकुन साहब के दर्बार तक बहतर इंट्रासेक्टर का इंतजाम करना हो एंडिये सरकार ने सिख परंपरा से जुड़े हर तिल्ट के विकास के लिए पूरी शक्ति और पूरी भक्ति से काम किया है यह हमारी ही सरकार है जो अफगानिस्तान से वहां जब संकट आया निर्दोस्त लोगों की हत्याएं होने लगी हमारे धर्बस्तानों पर हमले होने लगे तब अफगानिस्तान से गुरु ग्रंत साहब के पवित्र स्वरुवपों को पूरी सुरक्षा और मान मर्यादा के साथ हम अफगानिस्तान से भारत ने आए यह हमारी ही सरकार है जो बटवारे के पीडितों के लिए CAA लेकर आए CAA ना होता तो हमारे सीख भाई बहनों का क्या हुआ होता जो अफगानिस्तान से आए है लेकिन कॉंग्रेश इसका भी विरोद कर रही है ऐसा लगता है चोर ऐसी का बदला कॉंग्रेश सीखों से अब तक ले रही है साथियों हमारी सरकार जो कहती है वो करके दिखाती है मोदी की गारंटी यानि गारंटी पूरे होने की गारंटी मोधी ने गारंटी दी थी कश्मीर को आर्टिकल 370 से मुक्ति मिलेगी आर्टिकल 370 आज इतिहास बन चुका है मोधी ने गारंटी दी थी तीन तलाग खत्म होगा आज मुस्लिम बहनों को तीन तलाग से मिल चुकी है मोदी ने गारंटी थी देश की अर्थे ववस्ता को गड़े से निकालेंगे आज भारत दुनिया की पांच वी सबसे बड़ी अर्थे ववस्ता है अब मोदी की गारंटी है भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थे ववस्ता बढ़ेगा और आप सब देख रहें आज अयोध्या में राम लला का भव्य मंदिर बन करता यार लेकिन ये इंडिया गाड़ी वाले क्या कर रहे हैं लेकिन ये इंडिया गाड़ी वाले क्या कर रहे हैं ये लोग सनातन को गाली दे रहे हैं ये लोग राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा का बैसकार करने को सही ठहरा रहे हैं ये लोग राम मंदिर में पूजा अर्चना को पाखंड बताकर हमारी आस्था का अपमान कर रहे हैं क्या ये माप करने योग है क्या ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या साथ क्यों मराठावार के वाले के लाका नहीं ये हमारे भारत का सुरक्षा कवच है मुगल आए अंग्रेज आए लेकिन मराठा शावर्य ने ये सिद्ध किया कि भारत हमेशा रहने वाला है आज एक बार फिर विक्सित महराष्ट और विक्सित मराठा वा भारत के लिए विक्सित मराठा वार के लिए हमें सबसे आगे खड़ा होना दिखता है आने वाली 26 एप्रिल को आपको मराठा वारा के विकास के लिए नांदेर लोग सभा से प्रताफ राव पाटिल और हिंगोली लोग सभा से बाबुराव कोहली कर इनको रेकोर्ड वोटों से जिता कर मुझे मजबूती करनी है ये दोनों मिद्वार आपके साउसद बनकार साउसद में मोधी को ताकत देंगे और इसके लिए आपको कुछ काम करना है करेंगे एक आपके बूत में मतदान के पुराने सारे रेकोर्ड तूटने चाहिए ज्यादा से ज्यादा मतदान करना है करेंगे बूत में ज्यादा से ज्यादा मतदान पका करेंगे दूसरा हमें पोलिंग बूत जीतना है पोलिंग बूत जीतेंगे पोलिंग बूत जीतेंगे हर पोलिंग बूत जीतेंगे सबी मत्ताताओं से मेरा आगर है हर पोलिंग बुद्ध जीतना है अच्छा मेरा एक और काम करना है करेंगे करेंगे देखे महाराष्ट के गर-गर जाना और हर परिवार में जाकर के मोदी का प्रणाम पहुचाना मेरे प्रणाम पहुचाएंगे हर गर में पहुचाएंगे बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद